बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं बनाऊंगी Chicken Shawarma
और चिकन ली है हमने 250 ग्राम। इसके अलावा हम इसमें चिली सॉस, सोया सॉस और विनेगर यानी सिरका ऐड करेंगे। आधा घंटा मैरिनेशन होने देना है। आटा लिया है 3 से 4 रोटियों का
और फ्लेम को मैंने ऑन किया हुआ है जी। ऑयल गर्म हो चुका है तो लहसुन ऐड करते हैं। तो अब हम बेलेंगे, एक एक रोटी बेलते जाएंगे जी। रोटी को मैंने बेल लिया है तो जी मैंने डिश आउट कर लिया है। आप देख सकते हैं शवरमे जो कि तैयार हो चुके हैं। Shawarma Recipe आपको अगर पसंद आए तो हिना फूड सीक्रेट चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं बनाऊंगी Chicken Shawarma, जिसकी फ़रमाइश भी मुझे आ चुकी है और काफ़ी टाइम से मैं ये सोच रही थी कि इसकी फ़रमाइश आई हुई है तो मैं ये बना ही देती हूँ। तो आज मैं बना रही हूँ और आप भी जो फरमाइश करना चाहते हैं फरमाइश करें, आपकी वो फरमाइश इंशाल्लाह मैं ज़रूर पूरी करूँगी। जैसे कि ये फरमाइश की गई थी, मारिया नामी ख़वातीन थी जिन्होंने ये की थी। तो बनाना शुरू करते हैं shawarma. Let's start.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ टाइम पहले फरमाइश आई थी शवरमे की, तो मैंने सोचा कि आज ये फरमाइश पूरी कर ही दूँ। तो इसको बनाने के लिए जो जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए होंगे, सबसे पहले जो हम मैरिनेशन करेंगे चिकन की वो देख लेते हैं। इसमें जो इंग्रेडिएंट्स आएंगे वो देखते हैं। हाफ टी स्पून गरम मसाला है, half teaspoon coriander powder, half teaspoon turmeric powder, half teaspoon red chilli, half teaspoon black pepper, half teaspoon ginger powder, half teaspoon salt है। और लहसुन को हम सौते करेंगे, इसलिए हमने इसको अलग से बारीक बारीक कटिंग किया है। ये तो हो गया मसाला जात। इसके अलावा 2.5 टीस्पून हम इसमें दही ऐड करेंगे और चिकन ली है हमने 250 ग्राम और इस तरह से हमने इसकी कटिंग कर ली है, जैसे कि छोटी छोटी इसकी बोटियाँ कर ली हैं। इसके अलावा हम इसमें चिली सॉस, सोया सॉस और विनेगर यानी सिरका ऐड करेंगे। 1 टीस्पून सब ऐड होंगे इसमें। और सबसे पहले हमने क्या करना है, एक बाउल लेंगे, बाउल में हम ऐड करेंगे चिकन और चिकन में हम ऐड करेंगे ये तमाम मसाला जात जो हमारे पास हैं। मसाला जात मैंने ऐड कर दिए, सिर्फ लहसुन को हम रहने देंगे, उसको हम सौते करेंगे। इसके अलावा हम इसमें दही ऐड करेंगे जी। मिक्स मैंने कर लिया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे सिरका 1 टीस्पून, chilli sauce 1 teaspoon, Soya sauce 1 teaspoon. Mix करेंगे। और अगर ये तीनों सॉस वगैरह ना हो तो कोई मसला नहीं है, फिर भी आप बना तो सकते ही हैं, अगर हैं तो अच्छी बात है। तो इसको मैंने मिक्स कर लिया है और इसको हम कवर करेंगे और कम से कम हमने इसको आधा घंटा मैरिनेशन होने देना है और आधे घंटे के बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो इसको मैंने कवर कर दिया है। जी, Shawarma बनाने के लिए जो हमने आटा लिया है 3 से 4 रोटियों का, और इसमें हम ऐड करेंगे देसी घी 1 टीस्पून। अवेलेबल है तो सही है, अगर नहीं है तो आप सिंपल जो ऑयल होता है वो भी डाल सकते हैं। और इसके अलावा इसमें हम ऐड करेंगे baking powder quarter teaspoon, quarter teaspoon salt, और नीम गर्म पानी से हम आटा जो है वो तैयार करेंगे, यानी आटा जो है गूंदेंगे। हस्बे ज़रूरत हम पानी लेंगे जितना हमें चाहिए होगा। और इसमें बेकिंग पाउडर ज़रूर ऐड करें क्योंकि फिर इससे रोटी जो है वो सही फूलती है। तो डो हम तैयार कर लेंगे। जी, इसको मैंने समेट लिया है और 5 मिनट इसको हम ऐसे रखेंगे, 5 से 10 मिनट। उसके बाद फिर हम इसको सही से गूंदी देंगे। तो इसको मैं कवर करती हूँ और कवर करने के 10 मिनट के बाद फिर मैं इसको सही से गूंदी दूंगी। तो इसको भी हम रखते हैं जैसे कि मैंने मैरिनेशन किया हुआ चिकन जैसे कि रखा हुआ है। जी, एक पैन लेंगे, इसमें हम डालेंगे 1 टेबल स्पून ऑयल और फ्लेम को मैंने ऑन किया हुआ है। बर्तन को अच्छी तरह से वॉश करने के बाद खाना बनाया करें। तो कढ़ाई को मैंने अच्छी तरह से वॉश किया हुआ है, फ्लेम को मैंने ऑन किया हुआ है, ऑयल मैंने ऐड कर दिया है। ऑयल को गर्म करेंगे। जी, ऑयल गर्म हो चुका है तो लहसुन ऐड करते हैं और लहसुन को सौते करेंगे। जी, लहसुन को मैंने सौते कर लिया है तो इसमें हम ऐड कर देंगे मैरिनेशन की हुई चिकन और इसको हम सौते करेंगे और इसको हम पकाएंगे।
जी इसको मैंने कवर कर दिया है। तो इसको हम कम से कम 15 मिनट भाप में पकाएंगे, बिल्कुल हल्की आंच पर, क्योंकि चिकन जो है वो इसमें अपना पानी होता है चिकन में। तो ये 15 मिनट में हल्की आंच पर ये तैयार होगी। तो 15 मिनट के बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ। जी 15 मिनट हो चुके हैं, फ्लेम को मैंने ऑफ़ कर दिया है और इसको मैंने अच्छी तरह से भून भी लिया है और अब ये तैयार हो चुकी है। जी आटा जो कि मैंने गूंदा था इसको हमने अब सही से गूंदना है, क्योंकि हमने 10 मिनट इसको वैसे रखा था। तो अब इसको हम सही से इसको गूंद लेंगे। आटा गूंद लिया था और मैंने पेड़े भी बना लिए हैं। तो अब हम बेलेंगे, एक एक रोटी बेलते जाएंगे और रोटियां जो हैं बनाते जाएंगे जो कि शवरमे की बनेंगी। तो अब इसी तरह से मैंने सारे पेड़े जो हैं वो बना लिए हैं और हम इसको बेलेंगे। जी रोटी को मैंने बेल लिया है। तो तवा हमने रखा हुआ जी मैंने ऐड कर दी है तवे पर रोटी और इसको हम दोनों तरफ से सेक लेंगे। जिस तरह से हम रोटी बनाते हैं बिल्कुल इसी तरह से आपने इसकी रोटी भी बनानी होती है। जी मैंने रोटियां जो हैं वो बना ली हैं और मैं आपको एक बना के दिखा देती हूँ। हमने सबसे पहले क्या करना है, इस पर लगानी है केचप। कुछ लोग होते हैं जैसे ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा भी लगा सकते हैं। और केचप मैंने लगा ली है। अब हम लगाएंगे मायनीज़। चाहें तो आप वो जो वाइट सॉस होती है, कुछ लोग इस तरह से जैसे घर में तैयार कर लेते हैं तो वो भी आप बना सकते हैं, लेकिन जैसे कि हमारे घर में वो बच्चे जो है वो ज़्यादा शौक़ से नहीं खाते जो लहसुन और प्याज डाल के बनाई जाती है। तो मैं इसलिए सिर्फ ये इसको इसी तरह से लगाऊंगी जैसे कि मैंने लगाया है मायनीज़ और केचप। तो इसको हमने लगा लिया है। तो अब हमने क्या करना है, हम चिकन ऐड करेंगे। चिकन मैंने ऐड कर दिया है। तो टमाटर रखेंगे, खीरे रखेंगे, हर चीज़ को मैंने लंबी लंबी कटिंग किया है। गाजरें रखेंगे, बंद गोभी रखेंगे, प्याज रखेंगे और इसको हम फोल्ड कर लेंगे।
इस तरह से। और इसको हम कटिंग भी करेंगे, जैसे कि मैं इसको डिश में रखती हूँ और फिर मैं आपको कटिंग करके भी दिखाती हूँ। इसको हम कटिंग करेंगे इस तरह से, इस शेप में, और इसी तरह से हम सारे जो हमारे शवरमे हैं वो तैयार कर लेंगे। फिर हम इसी तरह से
जी मैंने डिश आउट कर लिया है। आप देख सकते हैं शवरमे जो कि तैयार हो चुके हैं। Shawarma Recipe आपको अगर पसंद आए तो हिना फूड सीक्रेट चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हिना फूड सीक्रेट चैनल में हमेशा मैं आप लोगों के लिए डिफरेंट टाइप की रेसिपीज़ लेकर आती हूँ। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। ये तैयार हो चुके हैं, आपने भी इसी तरह से बनाने हैं जैसे कि मैंने बनाए हैं। इसको आप नोश फरमाएँ, मेहमानों को नोश फरमाएँ, घर में बच्चों को खिलाएँ, बड़ों को खिलाएँ और मेहमानों को इसी तरह से आप नोश फरमाएँ। See you next time. Allah Hafiz. Till then, take care.